दोस्तों, इस बॉक्स के अंदर digital voltmeter और Ampere meter है। इसके कनेक्शन कैसे किए जाते हैं और इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है आपको इस वीडियो में मैं डिटेल से बता दूंगा। आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना, स्किप करेंगे तो हो सकता है जो मैं इंपॉर्टेंट वायरिंग इसमें बताऊं वो आप मिस कर जाएं। इसलिए हमेशा बोलता हूं वीडियो को बिना स्किप किए ज़रूर देख लेना है, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो कल ही मैंने इसे मंगवाया है और सेटअप पर सबसे ज़्यादा मुझे इसकी ज़रूरत पड़ जाती है, क्योंकि काफ़ी बार Ampere चेक करना रहता है तो बार बार Ampere meter हम इस्तेमाल करते हैं, तो उससे बचने के लिए मैंने इसको यहाँ पर मंगवाया है ताकि बार बार मुझे Ampere meter ना करना पड़े और इसका सेटअप अपने रूम पर ही कर लूँ। और यहाँ पर एक साथ में सीटी मिल जाती है, इसी से असल में Ampere की टेस्टिंग होती है। इस Ampere meter में या फिर वोल्ट मीटर में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये वाला रहता है, यानी कि इसको सीटी बोलते हैं। अगर ये इसमें नहीं रहेगा तो या फिर इसमें इसका कनेक्शन आप नहीं करेंगे तो क्या होगा ना, आपका Ampere नहीं बताएगा, क्योंकि यही रहता है Ampere को बताने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट डिवाइस यही रहता है, इसी की वजह से Ampere की टेस्टिंग होती है। तो यहाँ पर इसका इंटरफेस देख लो और यहाँ पर वोल्टेज बताएगा, यहाँ पर Ampere बताएगा। तो इसके कनेक्शन जब आप करें तो सबसे पहले आप ध्यान रखें इसमें दो पोर्ट दिए गए, मे बी आपके उसमें यहाँ पर अलग अलग आपको इस तरीके से पोर्ट भी मिल सकता है। जैसे यहाँ पर एक डेमो दिया गया बट इसमें पोर्ट नहीं दिए गए हैं। इनपुट आउटपुट कॉम इस तरीके से भी हो सकता है, बट इसमें यहाँ पर अलग अलग सेपरेट दिए गए। तो यहाँ पर बिल्कुल लिखा भी गया है साठ Ampere, यानी कि Ampere वाला जो पोर्ट है ये वाला है। तो Ampere वाले पोर्ट में आप कनेक्शन करेंगे सीटी के, यानी कि इसके कनेक्शन, इसकी जो दो वायर है आप इसमें कनेक्ट कर देंगे। तो दो वायर आपने कैसे करनी है कनेक्ट, आपने ऐसे करनी है या फिर ऐसे करनी है, ऐसा नहीं है, इसके कनेक्शन आप कैसे भी कर लें, भले आप ऐसे कर लें, वो रेड वायर को इधर डाल लें, भले इधर डाल लें, बात एक ही पड़ती है। एसी में प्लस माइनस का कोई महत्व नहीं होता है, लेकिन डीसी में प्लस माइनस हमने ध्यान रखना रहता है। तो इसके कनेक्शन हम इस तरीके से पहले कर लेंगे। Ampere वाले जो पोर्ट है उसमें हम सीटी के कनेक्शन करेंगे। तो यहाँ पर इसके कनेक्शन हो गए। अब यहाँ पर हमने मेन 220 वोल्ट की जो हमारी वायर आ रही है उसके कनेक्शन यहाँ पर करने हैं। मैक्सिमम यहाँ पर 500 वोल्ट तक का दिया गया है, यानी कि इसको हमने 500 वोल्ट से ज़्यादा नहीं देना है, यानी कि घर पे हमारी 220-30 वोल्ट के समथिंग आती है तो उतना ही यहाँ पर इसको लगभग मिल जाएगा। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पर अपने फेज न्यूट्रल के कनेक्शन करने हैं, फेज और न्यूट्रल कहीं भी आप दे सकते हैं। तो इस तरीके से हमने इसके कनेक्शन यहाँ पर कर लिया सक्सेसफुली। तो इन पोर्ट्स में ही आपने ध्यान रखना है। तो इस तरह अपने जो आपके घर पे एसी आ रही है उसके कनेक्शन यहाँ पर करने हैं और सीटी के कनेक्शन इसमें करने हैं Ampere वाले में। तो इतना करने के बाद यहाँ पर इसका सेटअप रेडी हो चुका है। लेकिन ये काम अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, ये Ampere तब तक नहीं बताएगा जब तक हम इसका पूरा सेटअप नहीं कर लेते एक। तो चलिए यहाँ पर मैंने इसे ऑन कर लिया है और अभी वोल्टेज कितना आ रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं 202 वोल्ट। एक बार मल्टीमीटर से चेक करता हूँ, कभी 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 क्या होता है ना, मल्टीमीटर अलग बताता है और ये अलग बताता है, क्योंकि दोनों में है ना अलग अलग ऐसी लगी हुई है और अलग अलग यहाँ पर दोनों में। चलिए एक बार देख लेते हैं, कंफर्म कर लेते हैं कि यार मल्टीमीटर सही बताता है या फिर ये अभी क्लियरली पता चल जाएगा।
ये वोल्टेज का है ना, एसी वोल्टेज एक सौ, वैसे 200 वोल्ट अभी घर पे आ रही है अपन के, और यहाँ पर दिखा रहा है 202। हाँ, बस दो ही वोल्ट का डिफरेंस है, ज़्यादा नहीं है। आप घर पे कितनी वोल्टेज आ रही है हम एक एक्यूरेट नहीं कह सकते हैं, ये सही है या फिर ये सही नहीं कह सकते। अगर हम और दूसरे मल्टीमीटर से चेक करें वो भी अलग बता सकता है। तो चलिए बात एक ही है, वैसे ज़्यादा नहीं है, सिर्फ दो ही वोल्ट का डिफरेंस है, ज़्यादा वोल्ट का डिफरेंस नहीं है। तो यहाँ पर देखिए इसके कनेक्शन हो गए। अब ये है Ampere. Ampere कैसे बताएगा, यहाँ पर सबसे मेन पार्ट यही रहता है। तो Ampere कैसे बताएगा, चलिए हम देखते हैं और यहाँ पर आपको बताते हैं। सबसे पहले देखिए इसको मैं थोड़ा सा साइड रख लें। ये एक बल्ब है, इसे हम पहले ऑन कर लेते हैं, इसे हम पहले ऑन कर लेते हैं। तो देखिए बल्ब ऑन हो गया और यहाँ पर एक वायर को हम डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर अब क्या होगा, इस बल्ब में जो दो यानी कि ये एक बार हमने ब्रेक कर ली है बीच से, ठीक है, और उसको हम इस सीटी के बीच से डालेंगे। सिर्फ एक वायर को हम इस तरीके से बीच से डालेंगे और अब ये जैसे मैं बल्ब को ऑन करता हूँ तो वहाँ पर Ampere बताने लगेगा। सामने देखिए Ampere बता रहा है, देखिए मैंने डिस्कनेक्ट कर लिया है, अब ये बिल्कुल अभी ज़ीरो हो जाएगा। तो ये देखिए जैसे मैं कनेक्ट करता हूँ तो ये देखिए Ampere बताने लग जाएगा। मतलब ये बल्ब बहुत कम Ampere लेता है। अगर हम इसकी जगह पे कोई हैवी डिवाइस चला लें तो वो ज़्यादा Ampere लेगा। एक बार मैं आपको एक छोटा सा ना पेपर में डायग्राम बना के समझा भी देता हूँ मैंने किस तरीके से। आप ये इसका तो आप समझ गए कैसे कनेक्शन करने हैं, लेकिन अब यहाँ पर हमने Ampere टेस्टिंग कैसे करनी है वो बता देता हूँ। ये देखिए इसको रखते हैं साइड पे। ये हम आ, आ, ये सीटी ले लेते हैं, ठीक है, इसके अंदर एक होल है। अब यहाँ पर ये तो हमारा Ampere मीटर के साथ यानी कि वोल्ट मीटर के साथ एक कनेक्ट है, इधर वोल्ट मीटर छोड़ दीजिए। एंड यहाँ पर एक बल्ब है, एक बल्ब है, ठीक है, ये बल्ब है और यहाँ पर इसको हमने प्लग कर लिया है, यहाँ पर इसको प्लग कर लिया है और उसके बाद यहाँ पर देखिए प्लग आ गया है। और ये जो दो वायर हैं, ये जो दो वायर हैं ये यहाँ से इसके बीच से कनेक्ट हो जाएंगे इस तरीके से। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने चलिए यहाँ पर एक हमने है ना सॉकेट पर लगा लिया है इसको, प्लग को। और यहाँ पर ये अगर हम इन दोनों को आपस में टच करते हैं तो बल्ब जलने लगेगा, लेकिन उसी वायर को हम कट करके सीटी के अंदर से गुजारते हैं। जब ये बल्ब जलेगा इसके अंदर से जो वायर गुजर रही है उसमें है ना इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बनेगा और इसके अंदर है ना जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बनेगा तो ये जो है Ampere को सेंस करके वहाँ पर ये दर्शा देगा, यानी कि बता देगा। तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है Ampere टेस्ट करने के लिए। हमने जिस भी चीज़ का Ampere टेस्ट करना है उसके एक वायर को इसके अंदर से डालना है बस, या तो फेज डालें या तो न्यूट्रल डालें, लेकिन एक वायर को ही डालना है सिर्फ। आपने दोनों वायर को नहीं डालना है इसके अंदर से, आपने दोनों वायर को अलग वो करके सेपरेट करके नहीं लगाना है, सिर्फ एक ही वायर को लगाना है। देखिए या फेज हो या फिर न्यूट्रल हो, इस तरीके से आपने सिर्फ एक वायर को डालना है। ये देखिए जैसे आप इसमें डालते हैं तो यहाँ पर ये बता देगा Ampere zero point two ampere करीब ले रहा है ये बल्ब।
देख सकते हैं। समझ गए आप? तो इस तरीके से है ना Ampere टेस्टिंग करी जाती है सीडी इसके द्वारा, और इसके कनेक्शन भी आपको सरल तरीके से समझा दिए हैं। मैं आपको थोड़ा सा अगर गाइड करना चाहूँ, अगर आप आ, इसको परमानेंटली सेटअप अपने बोर्ड पे करना चाह रहे हैं तो तब एक काम कीजिए, जो आप इस तरीके से एक सॉकेट लगा रहे हैं तो वहाँ पर एक काम आप प्यार से कर सकते हैं। ये देखिएगा इस तरीके से, आ, ये देखिए इस तरीके से आप इसको लगाइए, एक वायर इसके अंदर से आपकी ये गुजर रही है, इसके इसके अंदर से एक वायर गुजर रही है, एक सॉकेट लग गया है। जो यहाँ पर जो सॉकेट लगा हुआ है, यहाँ पर फेज न्यूट्रल आ रहा है, यहाँ पर आप कोई भी चीज़ चलाएंगे तो क्या होगा, एक तार तो हमारा सीटी के अंदर से जा रहा है, तो जो उसमें लोड पड़ेगा वो ये जो है ना सीटी सेंस करके इसको Ampere दिखा देगी। बस इतना करना है, इसको सीरीज का बल्ब हटा देना है, डायरेक्टली आप इसमें फेज न्यूट्रल लगा लें, ठीक है। डायरेक्टली आप वहाँ से जो सर्किट से फेज न्यूट्रल आ रहा है, यानी कि यहीं से जो फेज न्यूट्रल आ रहा है, इसमें से एक सॉकेट इस तरीके से आप सेटअप कर लें इसका। बस जो भी आपका जो भी चीज़ आप सॉकेट पे चला रहे हैं उसका जो एक वायर है ना इसमें कनेक्ट इस तरीके से इसके अंदर से होना चाहिए, इसमें जो होल है इसके अंदर से एक वायर इस तरीके से गुजार लें, बस बाकी कुछ नहीं करना है। अगर ये वीडियो पसंद आए या फिर कुछ भी सीखने के लिए मिला हो तो यार लाइक करके शेयर कर लेना, और ये प्रोडक्ट का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो वहाँ से बिल्कुल खरीद सकते हैं। और अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया तो बता देना, मैं आपको फिर से एक नए तरीके से समझा दूंगा, बहुत ही बेसिक तरीके से। फिलहाल मुझे लगता है कि यार काफ़ी लोगों को समझ में आ गया क्योंकि आप लोग इस फील्ड से जुड़े हुए हैं। तो चलिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और इस तरीके से सपोर्ट कीजिए।